नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 20 अक्टूबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है गुरुवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, शरद ऋतु है, अश्विन महीना है, कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है, नक्षत्र आश्लेषा है, योग शुभ है, दिन का जो करण है वो विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर दस बजकर पैंतालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर एक बजकर सैंतीस मिनट से लेकर तीन बजकर चार मिनट तक और यमगंड काल सुबह छः बजकर छब्बीस मिनट से लेकर सात बजकर बावन मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा कर्क राशि में भ्रमण करेगा। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा सिंह राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि, शुक्र और मंगल के साथ लाभ योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ और सप्तम भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ लाभ योग करने जा रहा है। तो बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज आपकी जो एनर्जी लेवल है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार डॉक्यूमेंटेशन के बारे में किसी भी प्रकार के काम है वो आप हाथ में ले सकते हो। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो आप दोनों में जो हार्मनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप विवाहित हो तो जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपकी जो हार्मनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह या फिर इन्वेस्टमेंट वगैरह होने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ और आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज का जो दिन है आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी।
अगर आप विवाहित हो तो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके लिए कुछ खरीदारी वगैरह भी आप कर सकते हो। उसी प्रकार आज जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे भी आज आपकी जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के तृतीय भाव, द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। आप ही के राशि में स्थित मंगल के साथ और आपके पंचम भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा बिजी डे साबित होगा। जो भी महत्वपूर्ण काम है हाथ में ले सकते हो और वो पूरे होते हुए नजर आएगा। आज आपकी जो ट्रैवलिंग है वो भी काफ़ी देखी जाएगी। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में तो आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय भी आज के दिन आप ले सकते हो। अगर आप जॉब ले हो तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में स्थित मंगल के साथ और चतुर्थ भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ लाभ योग करने जा रहा है। दिन काफ़ी अच्छा है। आज के दिन आपको अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनकी कोई अपेक्षाएं रहेगी वो आज आपको पूरी करनी पड़ सकती है। आज के दिन आपके थोड़े खर्चे भी हो सकते हैं, लेकिन दिन बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में स्थित मंगल के साथ और तृतीय भाव में स्थित रवि और शुक्र के साथ लाभ योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके सुबह के बाद का जो समय है वो आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। कुछ अच्छी इंट्यूशंस वगैरह आ सकती है। जो भी आप काम करोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आज के दिन आपके ट्रैवलिंग वगैरह भी काफ़ी हो सकती है। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि शुक्र और आपके दशम भाव में स्थित मंगल के साथ लाभ योग करने जा रहा है। काफ़ी ज़्यादा बिजी डे आज आपका हो सकता है। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसके सिलसिले में कहीं कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन दिन काफ़ी अच्छा है। आज के दिन कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन भी आ सकते हैं, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। आप ही के राशि में स्थित रवि शुक्र और, और आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। जो भी कार्य क्षेत्र है उसके रिलेटेड कुछ अच्छे सोच या फिर कुछ अच्छे आइडियाज़ आज के दिन आपके लिए आ सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात होगी। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ और आपके व्यय भाव में स्थित रवि शुक्र के साथ लाभ योग करने जा रहा है। आज आपका जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो अच्छी देखी जाएगी। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी अगर आपके रिश्ते तने हुए हैं तो आज के दिन काफ़ी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। कार्य क्षेत्र के बारे में भी कुछ अच्छे सुझाव या कुछ अच्छे इंट्यूशंस आज के दिन आपको मिल सकती है। जो भी काम है कार्य क्षेत्र के बारे में वो आज आप हाथ में ले सकते हो और काफ़ी सहजतापूर्वक वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम धनु राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में स्थित मंगल के साथ और आपके लाभ भाव में स्थित रवि शुक्र के साथ लाभ योग करने जा रहा है। दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। सुबह के बाद का जो समय है वो आपके लिए काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। आप में और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें थोड़े बहुत तने हुए रिश्ते हैं वो आज के दिन काफ़ी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। आज जो भी काम करोगे उसमें आपको सफलता मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। अगर आप जॉबलेस हो तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ और आपके दशम भाव में स्थित रवि शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। दिन काफ़ी अच्छा है। आज के दिन आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। खास करके अगर आप जॉबलेस हो तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों की जो इंटरेक्शन है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। शेयर मार्केट में डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी आज के दिन काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। आपके पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ और आपके भाग्य भाव में स्थित रवि शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। दिन काफ़ी अच्छा है, खास करके सुबह सुबह के बाद का जो समय है उसमें आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी, अच्छी सूझबूझ देखी जाएगी। आज का जो दिन है आप लकी डे भी कह सकते हो। जो भी महत्वपूर्ण काम है जो कि नहीं हो रहे हैं, जिसमें काफ़ी प्रॉब्लम आ रहे हैं, आज के दिन आप उसके बारे में इनिशिएटिव ले सकते हो और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। हालांकि आज का जो दिन है थोड़ा सा बिजी डे हो सकता है, लेकिन आपके जो काम है वो बनते हुए नजर आएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात होगी। तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह दस बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। आपके चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ और आपके अष्टम भाव में स्थित रवि शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में या दोनों तो आप, आप दोनों में जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आज का जो दिन है अगर आप जॉब लेस हो तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना, खास करके शेयर मार्केट में डील करते हो तो उसमें से कुछ लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 20 अक्टूबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है brahmandsiddhi astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।